Good morning students. Today we will learn the poem Television as Television as God from 8th class book. In this poem the poet warns of the danger of watching television. Poet चेतावनी देता है कि Television के डेंजर्स क्या हैं, कैसे Television एक खतरनाक है। हालांकि पोइट इसमें Television को God बोलता है, लेकिन ये एक सेटायर है, एक व्यंग है कि Television को God की तरह दिखाता है। क्यों? क्योंकि लोग जो है ना ज़्यादातर टाइम अपना Television वॉचिंग में स्पेंड करते हैं। तो देखिए, let's start the poem. In America television is a special god with its priests and priestesses. No one has time for conversation और फॉर ईच अदर। अमेरिका में Television एक स्पेशल God है, एक स्पेशल God का दर्जा है अमेरिका में Television को। With its priests and priestesses, इसके प्रीस्ट और प्रीस्टेसिस के साथ में। प्रीस्ट क्या होता है? पुजारी, और प्रीस्टेसिस मीन्स फीमेल पुजारी। तो इसके पुजारी कौन हो गई है? जो इसको देखने वाले हैं। तो कहते, पोइट क्या कहता है? Television को God बोल बताता है कि अमेरिका में Television एक God है और इसके देखने वाले जो है ना इसके पुजारी की तरह हैं। No one has time for conversation, किसी के पास टाइम नहीं है आपस में एक दूसरे से बात करने के लिए। जैसे जो पुजारी होते हैं, भक्त होते हैं, वो अपना ध्यान भगवान के लिए लगाते हैं, वो बाकी किसी दुनिया से, संसार से अलग रहते हैं, किसी से बात नहीं करते हैं, वो अपनी बस आध्यात्म में ही खोए रहते हैं। इसी प्रकार से पोइट कहता है कि ये लोग जो हैं Television के लिए अपना सारा टाइम स्पेंड करते हैं Television देखने में। किसी के पास टाइम नहीं है बातचीत के लिए या एक दूसरे के लिए टाइम नहीं है। Television works in the remote crania every high class pleasure. और हाई क्लास प्लेजर मीन्स बहुत ज़्यादा खुशी देने वाले, बहुत ज़्यादा खुशी देने वाले पार्ट को ये पे काम करता है हमारे माइंड के। हमारे माइंड में क्रेनिया क्या हो गया? क्रेनिया क्या हो गया? क्रेनिया हो गया माइंड का एक पार्ट या स्कल का वो पार्ट जो माइंड को कवर करता है, ये उस पर उसको प्रभावित करता है, जिससे कि हाई क्लास प्लेजर मिलता है, उच्च स्तर का, उच्च स्तर की खुशी मिलती है। And daisies, and daisies by my apartment window, daisies mean जो flowers, tall yellow as the fingers of sun, why are they so sad from neglect. Poet कहता है कि जो daisies by my apartment window, मेरी अपार्टमेंट विंडो में जो डेजीज हैं, फ्लावर्स हैं, टोल हैं, लंबे जो बड़े बड़े फ्लावर्स हैं, येलो कलर के हैं, as the finger of sun, ऐसे लगते हैं जैसे कि वो सन की फिंगर्स हो, सूरज की उंगलियां हों, इस तरीके के वो फूल दिखते हैं। Why are they so sad, वो उदास क्यों है, फ्रॉम नेग्लेक्ट, नेग्लेक्ट होने से। तो पोइट बताता है वो उदास क्यों है, क्यों है वो उदास? वो उदास इसलिए है because they have failed to attract the attention of people, कि लोगों का ध्यान खींचने में वो असफल हो गए हैं, लोग उनकी तरफ ध्यान नहीं देते हैं, उनको नहीं देखते हैं, वो लोग, लोग उनसे अट्रैक्ट नहीं हो रहे हैं। क्यों नहीं हो रहे हैं उनसे अट्रैक्ट? Because लोग जो है ना अपना टाइम कहाँ पर स्पेंड करते हैं? टीवी वॉचिंग में, इसलिए वो सैड हैं।
They perhaps lost the competition, वो कंपटीशन हार गए हैं। कौन सा कंपटीशन? कि भाई लोग ज़्यादा टीवी को देखें या ज़्यादा नेचुरल ब्यूटी को देखें, इन फूलों को देखें, तो इस कंपटीशन को हार गए हैं। लोग अपना ज़्यादा टाइम किस में बिताते हैं? टीवी देखने में। Television has trapped everyone, और Television ने ट्रैप्ड मीन्स जाल में फंसा लेना, Television ने हर किसी को अपने जाल में फंसा लिया है। इन इट्स श्राइन, श्राइन क्या होता है? स्मॉल टेम्पल, अपने टेम्पल में, यानी कि जब Television को God बोलता है तो वो इसको श्राइन बता रहा है पोइट। Television जहाँ पे रखा जाता है उस जगह को, तो ये बोलता है कि इसने सभी लोगों को अपने जाल में फंसा लिया है। जाल में फंसा लिया, इसका मतलब क्या है? That television has complete control over people, कि Television ने पूरा कंट्रोल कर लिया है लोगों पर। एंड मदर्स वंडर, मदर्स माताएँ जो हैं वो वंडर मीन्स आश्चर्य करती हैं, why their kids are doing poorly in school, कि उनके बच्चे स्कूल में डूइंग पुअरली मीन्स प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पाना, स्कूल में उनके बच्चे अच्छे तरीके से काम क्यों नहीं कर पा रहे हैं। And their grammar is as good as chimpanzees, और उनकी ग्रामर इतनी अच्छी है जितनी चिंपेंजी की होती है। चिंपेंजी से उनकी ग्रामर की नॉलेज को कंपेयर क्यों करता है? ये एक सेटायर है कि जैसे चिंपेंजी को बहुत कम नॉलेज होती है ना, इसी प्रकार से उनको भी बहुत कम नॉलेज है ग्रामर की। क्यों है उनको कम knowledge? Because they spend their time in watching TV, TV watching में अपना टाइम स्पेंड करते हैं, इसलिए उनकी ग्रामर कमजोर हो गई है। And of course television is special god. क्यों है उनकी ग्रामर कमजोर? क्योंकि Television तो उनके लिए God बन चुका है। And gods have their sacred abode, और God का स्थान क्या होता है? पवित्र स्थान होता है। अबोर्ड मीन्स प्लेस, स्थान। कहाँ पर स्थान होता है? पवित्र स्थान कहाँ पर होता है? In the hearts of their humble servants, उनके उसके जो सर्वेंट्स होते हैं, हम्बल जो सर्वेंट्स होते हैं, उनमें इसका पवित्र स्थान होता है। तो टीवी यानी कि बच्चों के दिलों में टीवी ने अपनी जगह बना रखी है, किताबों ने नहीं। And television is God that speaks and smiles and acts. Television उनके लिए God है जो बोलता भी है, एक्ट भी करता है, स्माइल्स भी करता है। Television उनके लिए God है। And emotions are fortified, emotions are fortified means, और इमोशंस जो है ना, भावनाएँ और स्ट्रांग हो जाती हैं और मजबूत हो जाती है। As starch to iron cloth, जैसे आयरन क्लोथ्स को प्रेस किए हुए कपड़ों को स्टार्च ऐड करते हैं तो कलर और स्ट्रोंग हो जाता है ना, इसी प्रकार से टीवी से हमारी भावनाएँ और स्ट्रोंग हो जाती हैं। And the truth of the world is accessed, और दुनिया के सच्चाई तक पहुंचा जाता है Television से। तो पोइट यहाँ पर ये एक व्यंग कर रहा है कि दुनिया की सच्चाई तक पहुंचा जाता है, सच्चाई नहीं, पोइट यहाँ पर ये बात कहना चाहता है कि दुनिया के ये हम झूठ तक पहुँचते हैं, लेकिन सच्चाई किसकी सच्चाई, सच्चाई क्यों बोलता है इसको? Through the super superficial words. Superficial words means जो कि सीरियस वर्ड्स नहीं है।
सीरियस वर्ड्स नहीं है, तर्कहीन जो वर्ड्स हैं उनके थ्रू हम सच्चाई तक पहुंचते हैं। तो तर्कहीन वर्ड्स कैसे हैं? जो सही वर्ड्स नहीं है, जो टीवी के अंदर जो वर्ड्स, जो बातें बताई जाती हैं या जो बोला जाता है वो सारी सच्चाई बातें तो होती नहीं है, लेकिन हम उनको सच मानते हैं। इसलिए पोइट ये बोलता है कि सच्चाई तक पहुंचते हैं, सच्चाई तक पहुंचते हैं हम उनकी बातों को, जो इंटरप्रे of the interpreters, interpreters means जो उन बातों को एक्सप्लेन करने वाले होते हैं ना टीवी में, जो बताने वाले होते हैं, हम उन बातों को सच मानकर सच्चाई तक पहुंचते हैं, लेकिन रियलिटी में वो क्या चीज़ हुई, वो सच्चाई नहीं हुई। So this is the poem Television as God, written by Tidjane M Salah. Read the poem word by word.